मित्रु, कविता मंजरी श्रिंखला में एक बार फिर आपका स्वागत है। कारिक्रम की इस श्रिंखला में हम आपके लिए लाएं हैं हिंदी के छायावादी कवियों की रचनाएं। इसक्रम में आईए सुनते हैं सुमित्रा नंदन पंत जी की कविता सांध्य वंदना। तरु अधरों पर मर्मर, करुणा नत निजकर पल्लव से विश्व नीड प्रच्छाय करो है। जीवन का श्रम ताप हरो है। उदित शुक्र अब अस्त भानुबल, स्तब्ध पवन नत नयन पदमदल, तंद्रिल पलकों में निशके शशी, सुखद स्वप्न बनकर विचरो है, जीवन का श्रम ताप हरो है। सांधी शब्द दिन के अवसान और रात्री के आगवन का मिलन अभिव्यक्त करता है। ये दिन का वो समय होता है जब चर अचर सभी प्राणी दिन भर के परिश्रम के बाद थके हुए अपने अपने घरों की ओर जा रहे होते हैं। संध्या का सुरम्य सुन्दर वातावरण मात्र उन्हें दिन भर की गर्मी और थकान से मुक्ति दिलाता है। जैसे जैसे शाम ढलती है अक्सर हम देखते हैं कि संसार के सभी जीव चाहे वे मानव हूँ या पशुपक्षी ही क्यों ना हूँ अपने अपने घरों की ओर जाने लगते हैं। मित्रो इसी प्रकार दिन भर काम या स्कूल में पढ़ाई के बाद जब आप घर लोटते हैं तो आपकी कैसी दशा होती है। कविता रूप में क्या आप इसका वर्णन कर सकते हैं।